Hello friend, welcome in this class Insanis Pro Biology. तो जैसा कि आप सभी को पता होगा और आप सभी लोग इस चैनल पे बने हुए हो तो डेफिनेटली आपको पता होगा कि हम लोग Cell Biology को टुकड़ों में तोड़ के आपके लिए ला रहे हैं, मतलब जर्नी ऑफ द सेल। अगर आपने मेरा यह प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो उसमें हम लोगों ने बात यह करा था कि Cell Biology जो है उसमें यूनिट जो है दो मेन यूनिट है, एक माइक्रोन और दूसरा नैनोमीटर। तीसरा एक लेस कॉमनली यूज यूनिट है एंगस्ट्राम। अगर हम Cell Biology में बात कर रहे थे तो Cell Biology में दो वर्ड है, एक है micron, word of the micron, word of the micrometer, and second है वर्ड ऑफ द नैनोमीटर। ये बातें हम लोगों ने कल करा था। अब हम लोग बात करेंगे, जैसे ही हम लोगों ने माइक्रोमीटर की बात करी थी उस समय मैंने उस, उस लाइन में सबसे नीचे एक बात लिखा था, the study of the cell is done by the microscope. यहाँ पे एक चीज देखो, Cell Biology में वर्ल्ड जो है आपका Cell Biology का जो पूरा विश्व है, जो पूरा ब्रांच है, उसमें उसके अंदर जो सेल्स है उसकी साइज माइक्रोमीटर में है। तो माइक्रोमीटर में, माइक्रोमीटर के सेल्स को हम अपनी आंखों से डायरेक्ट नहीं देख सकते और नहीं देख सकते, इसके लिए हमें कोई एक इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत होगा। जिस इंस्ट्रूमेंट से हम सेल्स की स्टडी करते हैं उस इंस्ट्रूमेंट को हम क्या करते हैं, माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप। डेफिनेटली जैसे जैसे ही हम इस सीरीज में आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे हम आपको माइक्रोस्कोप्स के बारे में भी बताएंगे। अभी हम बात करेंगे एंशिएंट टाइम की, जब हमारे पास माइक्रोस्कोप नहीं था। जब हमारे पास माइक्रोस्कोप नहीं था तो हुआ क्या, विदाउट माइक्रोस्कोप पॉसिबल ही नहीं है जिससे कि हम सेल्स की स्टडी कर सकें। बट एक साइंटिस्ट हुए रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक जो है एक साइंटिस्ट हुए, साइंटिस्ट का नाम याद रखिएगा, थोड़ा बहुत कहानी आपको याद रहे इसलिए मैं आपको कहानी भी बताते हुए चलूंगा। रॉबर्ट हुक, हुक जो है वह नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम के क्यूरेटर थे और इनके दिमाग में सबसे पहले क्वेश्चन आया कि जो हम फ्लास्क के ऊपर जो कैप यूज करते हैं, जो कॉर्क का बना होता है, वो कॉर्क का ही क्यों बना होता है? एयर को रोकने के लिए हम कॉर्क का यूज क्यों करते हैं, ये इनके दिमाग में पहले आया। इन्होंने क्या करा, उस कॉर्क को फाइन ब्लेड से नाइफ से कट करा और उसको कट करके सिंपल लेंस यूज करके, सिंपल लेंस यूज करके उनको उस स्ट्रक्चर्स को उन्होंने ध्यान से देखा तो उन्हें कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर्स देखें, दिखा, उन्हें कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर्स दिखा। ये स्ट्रक्चर्स अगर आप नेचर में देखोगे तो यह स्ट्रक्चर किसकी तरह है? हनीकॉम्ब की तरह। यह स्ट्रक्चर किसकी तरह है आपका? हनीकॉम्ब की तरह। ये स्ट्रक्चर हनीकॉम्ब की तरह है और यही स्ट्रक्चर लिटिल रूम की तरह है, मतलब छोटा सा रूम। लिटिल रूम के लिए लैटिन लैंग्वेज में सेलुला यूज होता है और सेलुला से इंग्लिश में टर्म आया सेल। ये जो टर्म है आपका सेलुला और जो यह स्ट्रक्चर था, इस स्ट्रक्चर को रॉबर्ट हुक ने अपनी बुक माइक्रोग्राफिया में सबसे पहली बार प्रिंट करा या सबसे पहली बार यूज करा। अब इंटरेस्टिंग फैक्ट, ये जो सेल है, ये जो यहाँ पे बात हो रही है सेल, यह सेल ओरिजिनली में सेल नहीं था। यह सेल ओरिजिनली में सेल नहीं था। यह एक वैकेंट स्पेस है प्लांट में जिसमें सिर्फ प्लांट का सेल वॉल है। मतलब यह जो सेल है वह एक्चुअल में लिविंग सेल ना होके क्या है, डेड सेल है। कुछ समय बाद चूँकि रॉबर्ट हुक एक क्यूरेटर थे, क्या थे, रॉबर्ट हुक एक क्यूरेटर थे, तो वो डिफरेंट डिफरेंट सेल्स की स्टडी करने लगे, डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल की स्टडी करने लगे, लिविंग मटेरियल की। तो उन्होंने देखा कि इस हेक्सागोनल स्ट्रक्चर्स के अंदर क्या है आपका, हेक्सागोनल स्ट्रक्चर्स के अंदर कुछ जेली लाइक सबस्टेंस था, कुछ जेली लाइक सबस्टेंस था।
जिसे इन्होंने जूस कहा था। क्या कहा था? जूस टर्म यूज किया था। वो सिर्फ ये और इनके अंदर कुछ जेली लाइक स्ट्रक्चर ही देख पाए। द रीजन इज दैट कि जो इनका हैंड लेंस, सिंपल लेंस जो यूज करा था, यह सिर्फ ऑब्जेक्ट को थर्टी एक्स ही कर पा रहा था। थर्टी एक्स का मतलब है कि कोई ऑब्जेक्ट ये है, अगर यह एक माइक्रोमीटर का है तो इस लेंस का यूज करके आप इस एक को थर्टी माइक्रोमीटर तक बड़ा करके देख सकते हो। ये कहानी Cell Biology में चल रही थी और इस कहानी के बाद एक पर्सन की एंट्री हुई और वो पर्सन का नाम है एंटोनी, एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक। ल्यूवेनहॉक यह एक इंस्ट्रूमेंट मर्चेंट थे, मतलब वो इंस्ट्रूमेंट को बेचते थे। इन्होंने एक माइक्रोस्कोप बनाया, माइक्रोस्कोप बनाया जो कि थ्री थर्टी की जगह थ्री हंड्रेड एक्स मैग्निफिकेशन का था। इन्होंने क्या करा, थ्री हंड्रेड एक्स मैग्निफिकेशन का एक माइक्रोस्कोप बनाया और इन्होंने बारिश की पानी में, रेन वाटर में सबसे पहले कुछ एनिमल दिखे, देखा, जिसे इन्होंने एनिमल क्यूल्स बोला। इसके अलावा एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने बैक्टीरिया भी देखा, बैक्टीरिया देखा। इसके अलावा आरबीसी, स्पर्म सेल्स, इन सारे चीजों को थ्री हंड्रेड एक्स पे एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने देखा। मतलब इन्होंने सबसे पहले लिविंग सेल्स की बात करी। सबसे पहले लिविंग सेल की बात एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने करा। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि यह थर्टी एक्स से थ्री हंड्रेड एक्स तक जाने में इन्होंने एनिमल सेल्स को तो देख लिया, बट अभी भी हमारे पास एक प्रॉब्लम था। एक नहीं वैसे दो प्रॉब्लम था, बट हम एक प्रॉब्लम की बात करें, वो प्रॉब्लम था रिजोल्यूशंस का, या आप कह सकते हो रिजॉल्विंग पावर का। रिजॉल्विंग पावर का प्रॉब्लम था। रिजॉल्विंग पावर का मतलब क्या होता है, यहाँ पे एक कॉमन रूप से थो-, थोड़ा सा समझ लीजिए, क्योंकि इसके ऊपर एक पूरा का पूरा वीडियो आएगा। मान लीजिए कि यहाँ पे दो पॉइंट है इस एरिया में, इन दोनों पॉइंट को हम अगर डिस्टिंग्विश कर ले सेपरेटली कि ये दोनों पॉइंट कहाँ कहाँ है, तो जिस इंस्ट्रूमेंट से अगर हम इस दोनों पॉइंट को क्लियरली डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं तो हम उसे रिजॉल्विंग पावर कहते हैं। कितना फाइनर स्केल पे पॉइंट्स को डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है वो उसका रिजॉल्विंग पावर कहलाता है। यह यहाँ पे थ्री हंड्रेड एक्स के साथ भी लिमिटिंग फैक्टर था। धीरे-धीरे बहुत सारे लेंस को कंबाइन करके बहुत सारे मतलब लगातार इसमें इन्वेंशन चलता रहा और डेफ-, बाद में हमारे पास एक कंपाउंड माइक्रोस्कोप आया जिसमें दो लेंस हम यूज़ कर रहे थे। एक लेंस क्या कर रहा था, मान लो कि यह ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट को पहले एक लेंस इस ऑब्जेक्ट की एक इमेज बना रहा था। अब इस इमेज का यूज़ करके एक और लेंस इमेज बना रहा था जो हमें एक काफ़ी इस ऑब्जेक्ट के कंपेयर में यह वाला इमेज बहुत बड़ा हमें दिखाई दे रहा था। यहाँ पे दो तरीके का लेंस था। ये जो लेंस है, इस लेंस को जो कि ऑब्जेक्ट के पास था, इसे हम ऑब्जेक्टिव लेंस बोल रहे थे, और ये जो था इसे हम आई पीस बोल रहे थे क्योंकि ये आंख के पास था। और अगर यह टेन था और यह अगर टेन था तो टोटल ये ऑब्जेक्ट अगर एक है तो यहाँ से यहाँ तक ten into ten equal to hundred X हमें दिखाई दे रहा था। ध्यान देना, ये अगर टेन था तो यह भी टेन, इस जो टेन की बात हो रही है इसे हम मैग्निफिकेशन पावर बोलते हैं। तो टोटल इस माइक्रोस्कोप का magnification power M equal to M one equal to M two, तो ten equal to ten equal to hundred X magnification power होगा इस तरह के लेंस का। ये क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। रिजॉल्विंग पावर क्या कहलाता है यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड किया। जब हमारे पास कंपाउंड माइक्रोस्कोप आ गए तब कुछ साइंटिस्ट और इसमें आए और उसमें से एक साइंटिस्ट था जिनका नाम था Brown, Robert Brown. Robert Brown ने 1838 में, 1838 में इन्होंने एक चीज़ देखा कि हर सेल्स, जितने भी सेल्स थे उन सभी के पास एक एक डेंस स्ट्रक्चर दिख रहा था, एक डेंस स्ट्रक्चर था, यूनिक था, इसे इन्होंने न्यूक्लियस नाम से बोला। और न्यूक्लियस की खोज का श्रेय जो है किसको गया? रॉबर्ट ब्राउन को, जिन्होंने 1838 में खोजा था। सेम पैरेलल 1838 में एक और साइंटिस्ट जो कि बाय प्रोफेशन लॉयर थे और वह साइंस की दुनिया में आए और उन्हों वो एज अ बॉटनिस्ट अपने आप को दिखाए और उनका नाम था मैथिस स्लीडेन। मैथिस स्लीडेन। और मैथिस स्लीडेन एक बॉटनिस्ट थे और इन्होंने बताया कि प्लांट सेल्स जो होती है, इन्होंने ऑब्जर्व किया किसको? प्लांट सेल को। Plants, plants were made up of, made up of से, of cell. Plants are made up of cell. और इन्होंने बताया कि पूरा का पूरा प्लांट एक छोटे से सिंगल सेल से डेवलप होता है, एक छोटे से एम्ब्रियो से डेवलप होता है पूरा का पूरा प्लांट। सेम 1839, 1838 के बाद 1839 में हम लोग इंटर हो गए और इस समय एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था स्वान। और स्वान बाय प्रोफेशन जूलॉजिस्ट थे और इन्होंने सेम बात जो कि स्लीडेन ने कहा था, सेम बात इन्होंने बोला, बट यह एनिमल पॉइंट ऑफ व्यू से बोला। और इन्होंने एक मतलब डिस्क्राइब किया कि एनिमल भी सेल से बने होते हैं। और इन दोनों ने, स्लीडेन और स्वान ने कंबाइन रूप से एक थ्योरी दिया जिसे हम Cell theory बोलते हैं। According to the cell theory, पहला पॉइंट जो कि स्लीडेन और स्वान का था वो था कि all organism, all organisms are composed of Composed of one or more cell, one or more cells. दूसरा जो इनका Cell Theory का पॉइंट था वो था the cell, the cell is the structural, structural unit of life. इन दो पॉइंट को Cell Theory में स्लीडेन और स्वान ने एक साथ दिया। इस समय सेल की ओरिजिन कैसे होती है इस बात पे डिबेट चल रहा था और स्लीडेन और स्वान इस बात को प्रूफ नहीं कर पा रहे थे कि सेल की ओरिजिन होती कैसे है। और यह पॉइंट Cell Biology में एक ब्रेक पॉइंट आया जो इस पॉइंट पे जाके अटक गया कि ठीक है सारे ऑर्गेनिज्म सेल से तो बने हुए हैं और सेल की स्ट्रक्चर यूनिट मतलब लाइफ की स्ट्रक्चर यूनिट सेल है, बट सेल का इवोल्यूशन कैसे हुआ है, सेल कैसे बना। इस समय स्लीडेन और स्वान ये बात मान के चल रहे थे कि सेल एक इनएमिनेट ऑब्जेक्ट से डेवलप होता है, बट डेफिनेटली ये लाइन गलत थी। और अब ये लाइन गलत थी यह बात किसने कहा और सेल बना कहाँ से, कैसे बना, इसकी बात हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मतलब कल करेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। डेफिनेटली मैं बहुत बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, Morning Dose के रूप में पढ़ा रहा हूँ, सुबह सुबह आपको सुनना इसलिए ज़्यादा हेक्टिक नहीं है, बस छोटी छोटी चीज़ें आपको याद रखनी है। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे मैग्नीफिकेशन हम कैसे निकालते हैं, ये छोटे छोटे क्वेश्चन है जो आपको बाद में समझ में आएगा कि या सर ने क्या बात कहा था, और यह रिजॉल्विंग पावर क्या होता है। Thank you for watching this video. Share this video with your if you want. बाकी किसी भी एग्जाम में अगर आप जाके चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। इस चैनल से बहुत सारे बच्चों ने बहुत अलग-अलग जगह जाके अपने सिलेक्शन लिए हैं। Thank you.